हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आपके साथ में फिर आया हूँ मैं नए वीडियो के साथ में। मेरा नाम उमाकांत यादव है, मैं एक कंसल्ट ऑप्टोमेट्रिस्ट हूँ। आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि माइग्रेन होता क्या है। एक माइग्रेन होता है, एक होता है आई माइग्रेन, दोनों में क्या डिफरेंट होता है। एक्चुअली में होता क्या है कि जो माइग्रेन होता है, माइग्रेन में सिर में दर्द होता है। जो सिर में दर्द होता है वो वन साइड होता है तो उसको माइग्रेन बोलते हैं, ठीक है। जो हमारे सिर में जो दर्द होता है वो चार टाइप बांटा गया है। सबसे पहले माइग्रेन होता है, दूसरा आता है टेंशन मतलब तनाव होता है, और तीसरा आता है क्लस्टर पेन, और चौथा आता है साइनस। तो ये चार टाइप के जो हमारे सिर में दर्द होते हैं उनसे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है हमारी आंखों में, ठीक है। अगर आपको माइग्रेन है तो वो क्या होता है, माइग्रेन में जो नॉर्मल हेडेक होता है उसको माइग्रेन बोलते हैं। ऐसा लगता है कि, कि आ, हमारे जो सिर है उस पर कोई हथौड़े से मार रहा है, ऐसा फील होता है, मतलब इतना तेज़ दर्द होता है। ये साइन जो माइग्रेन होता का पेन होता है ना, ये समथिंग आपको वन वीक भी रह सकता है। आपके कोई मेडिसिन खा रहे हैं आपको रिलीफ मिलेगा, बट आपको हंड्रेड परसेंट श्योर इलाज नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको अगर आप कोई मेडिसिन खा रहे हैं तो मेडिसिन खाने से आपको थोड़ा सा कुछ टाइम के लिए फ़ायदा रहेगा, बट आप उसके लिए बेटर नहीं कर सकते। तो हम कैसे माइग्रेन से बचें। और दूसरा आता है आई माइग्रेन, ठीक है। आई माइग्रेन क्या होता है, पहले हम बात करते हैं माइग्रेन के बारे में और आई माइग्रेन में दोनों में डिफरेंट क्या है। जो माइग्रेन होता है वो क्यों होता है? माइग्रेन सबसे बड़ा होने का रीज़न होता है कि तनाव, मतलब किसी बात को लेकर या किसी चीज़ पे लेकर, इन सब चीज़ों पर माइंड में जो लोग टेंशन रख लेते हैं, या खाने पीने में अच्छे से आ, मतलब खाने पीने का जो हमारा होता है वो उस पर अच्छे से ध्यान नहीं दे पाते हैं कि हमें क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, है ना, ऑयली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। इससे होता क्या है कि एक बॉडी में अगर किसी हार्मोन्स का चेंज हो रहा है, बॉडी में हार्मोन्स में अगर बदलाव होता है तो उस कंडीशन में भी माइग्रेन होता है। दूसरा आता है कि रात में जागना, और तीसरा आता है कि आप ज़्यादा लाइट या ज़्यादा शोर में रहना। अगर इंसान ज़्यादा साउंड में रहता है, ज़्यादा लाइट में रहता है तो उससे भी आपको माइग्रेन हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद आता है कि आप नाइट में जाग रहे हैं, मोबाइल यूज कर रहे हैं, स्क्रीन पे ज़्यादा काम कर रहे हैं, इसकी वजह से भी हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद आता है कि किसी बात को लेकर या किसी प्रोजेक्ट पे, एग्जांपल कोई अगर आप कंपनी में काम कर रहे हैं, बड़ी कंपनी में, वहाँ पे होता है कि आपको कोई प्रोजेक्ट दे दिया गया, तो वहाँ पे क्या होता है कि उस चीज़ को लेकर टेंशन हो जाती है कि हम इस प्रोजेक्ट को एक हफ्ते में कंप्लीट करना और मैं इसको कैसे कंप्लीट करूँ। तो ये सारी बातों को लेकर टेंशन रहती है। पारिवारिक कुछ इशू आ जाते हैं, फैमिली प्रॉब्लम हो जाती है, उसकी वजह से होता था। तो देखो माइग्रेन होने के बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, बट एक्चुअली में उससे बचा कैसे जाए। सबसे पहले तो माइग्रेन के लिए हमें क्या करना चाहिए कि अगर आपको माइग्रेन है तो आप डेली बढ़िया हेड में वॉश करिए और ऑयल का डेली इस्तेमाल करिए, अच्छे से मालिश करिए अपने सिर को। और किसी बातचीत को लेकर, किसी बातों को लेकर टेंशन मतलब अगर आप कुछ चीज़ें वीडियो देख रहे हैं तो आप कुछ ऐसे सी मतलब अगर आप कुछ सीरियल देख रहे हैं, कुछ ऐसे इमोशन चीज़ें, वो सब चीज़ें बंद कर दीजिए। कुछ ऐसे देखिए जैसे थोड़ा सा दस मिनट पाँच मिनट का आपको एंटरटेनमेंट हो, उससे क्या होगा कि आपको रिलाइफ थोड़ा आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा पेन में जो माइग्रेन होता है। इन सब चीज़ों को मतलब क्या होता है कि आप टेंशन से थोड़ा सा मुक्त हो जाएंगे तो आपकी माइग्रेन की बीमारी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आता है कि आई माइग्रेन क्या होता है।
Eye migraine जो होता है एक आई अटैक होता है, मतलब उसको बोल सकते हैं आई पे अटैक हो रहा है माइग्रेन का। मतलब कि आपकी आंखों में, जो हमारी आंखें होती हैं, यहाँ पे क्या होता है कि ब्लड की जो सप्लाई होती है ना, वो थोड़ा सा स्लो हो जाती है, मतलब कमी आ जाती है ब्लड की सप्लाई में, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं हमारे रेटिना में। तो वहाँ पे क्या होता है कि जब ब्लड की सप्लाई थोड़ा सा कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमें कुछ टाइम के लिए, कम से कम 20 मिनट तक के लिए हमारे आंखें ब्लर हो जाती है, जो हमारा विजन होता है वो ब्लर दिखना स्टार्ट हो जाता है। कुछ टाइम के बाद ठीक हो जाता है, बट इससे कुछ इफेक्ट नहीं पड़ता है, ये टेम्परेरी है, मतलब इसको हम बोल सकते हैं temporary eye attack ocular migraine, ठीक है। ये कुछ टाइम के लिए होता है, कुछ टाइम के बाद अपने आप ठीक हो जाता है, बट इससे आंखों में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, कोई आंखों में रिफ्रैक्टिव एरर नहीं आता है, कोई माइनस प्लस सिलिंड्रिकल का पावर नहीं आता है, ठीक है। इससे बट नुकसान क्या होता है कि कुछ टाइम के लिए आपको ब्लरनेस आ जाती है। ये क्यों आती है, इसका रीज़न मैंने बताया कि जो ब्लड की सप्लाई होती है वो थोड़ा सा कम हो जाती है हमारी ब्लड वेसल्स में, जहाँ पर रेटिना में क्या होता है, हमारा मैकुला होता है। मैकुला क्या करता है कि वो फोकसिंग का काम करता है। वो क्या कर रहा है, किसी ऑब्जेक्ट को फोकस कर रहा है, तो वो क्या होता है कि फोकसिंग का जो टाइमिंग होता है ना वो स्लो हो जाता है, जिससे क्या होता है कि आपको विजन ब्लर हो जाता है। कुछ टाइम देखने के बाद में आपको सामने किसी को अगर आप देख रहे हैं तो कुछ टाइम के बाद आपको लगेगा हाँ मैं इसको पहचान रहा हूँ। तो ये चीज़ें अगर फील आने लगे तो आप ऑकुलर आई माइग्रेन के शिकार हो चुके हैं, और जिसको बोलते हैं ऑकुलर अटैक, मतलब आई अटैक, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है मैंने आपको क्लियर बता दिया कि ये ब्लड सप्लाई की वजह से होता है। तो इसको हम मेंटेन कैसे करें, सबसे पहले आप अपने मॉर्निंग में, जब भी आप मॉर्निंग टाइम पे उठते हैं तो मॉर्निंग में आप थोड़ा सा एक्सरसाइज करिए। आप हो सके तो जितना हो सके आप विदाउट स्लीपर के वॉकिंग करिए, मतलब विदाउट स्लीपर नंगे पाँव आपको चलना है अच्छे से घासों पे। अगर आपको मॉर्निंग टाइम उठते हैं तो आप ग्रीन जो घास होती है हमारी, आप उस पर जाइए, वो सबसे बेटर ऑप्शन होता है। दूसरा चीज़ होता है कि आप घरों में जो स्लीपर यूज़ करते हैं बंद कर दीजिए, मतलब स्लीपर बिल्कुल मत पहनिए, आप नंगे पाँव चलिए, ठीक है, घरों पे। रीज़न क्या होता है कि आज के टाइम पे सेवेंटी परसेंट ऐसे लोग हैं जो सिटी में रहते हैं जिनके घर में तीन तीन स्लीपर होती है, बाथरूम बेडरूम अलग, आउटडोर के लिए अलग। तो वो चीज़ें क्या होता है, इफेक्ट पड़ रहा है, क्योंकि आज से बीस से चालीस साल पहले उतना चश्मे नहीं पहनते थे, अब जितना पहना है। तो इसका रीज़न यही है कि अभी क्या हो रहा है कि हम लोग काफ़ी पहले से चेंज हुए हैं, मतलब डिजिटल इंडिया बना है तो उसके साथ में हमने भी अपने बॉडी को चेंज करके हमने भी एक्सरसाइज करना, और बोलते हैं ना कि आंखों में कुछ लोग पहले काजल लगाते थे, बिल्कुल उसका अच्छा फ़ायदा होता था काजल लगाने का। और कुछ लोग होता है कि आज के टाइम पे बस वॉश कर लिया, फेस वॉश कर लिया और आँखों को भी अच्छे से सफाई नहीं करते हैं, वॉश नहीं करते हैं पानी से। तो ये सब चीज़ों का इफेक्ट पड़ रहा है हमारी आंखों में, जिससे blindness भी बढ़ रहा है। और जो आई ऑकुलर माइग्रेन था, मैंने आपको क्लियर बता दिया, ऑकुलर माइग्रेन का मेन रीज़न है कि हमारा फोकसिंग करना बंद हो जाता है, हमें 20 मिनट तक विजन ब्लर दिखता है। अगर ऐसी प्रॉब्लम है, कभी-कभी ऐसा होता होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे ऑप्टोमेट्रिस्ट प्रैक्टिशनर हैं जिनके पास में कुछ ऐसे पेशेंट आते होंगे जो बोलते होंगे कि हमें विजन हमारा ब्लर हो जाता है कुछ टाइम के लिए। वो कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि उनका पावर नहीं होता है, उनमें रिफ्लेक्टिव नहीं होता। बट वो क्या करते हैं कि उन सोचने लगते हैं कि ऐसा क्या हो गया कि आ, कोई पावर भी नहीं है और इनको ब्लर भी दिखता है अचानक, ऐसा क्या हो सकता है। बिल्कुल वो आई अटैक होता है, उसको आई माइग्रेन बोलते हैं। तो जिससे ब्लड की सप्लाई थोड़ा कमी हो जाती है, जिससे रेटिना पे मैकुला में अच्छी फोकसिंग नहीं हो पाती, तो कुछ टाइम के लिए विजन ब्लर हो जाता है। अगर आप ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आप थोड़ा सा एक्सरसाइज करिए। एक्सरसाइज पे हमारा एक प्रॉपर वीडियो आएगा तो आप वीडियो को देखिएगा। और मैं जो वीडियो बना रहा हूँ प्लीज़ आप सब लोग लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। रीज़न क्या है कि अगर आप लाइक सब्सक्राइब करते हैं तो हमें थोड़ा सा अच्छा लगेगा, हमें भी मोटिवेट होगा। हम वीडियो बनाते हैं आपको अच्छा लगता है तो अगर आप लाइक कर रहे हैं तो मुझे भी अच्छा लगता है। तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जो नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा वो आई एक्सरसाइज पे रहेगा कि आई में एक्सरसाइज कैसे करें। एक्सरसाइज करने से हमारी आंखों में इफेक्ट पड़ता है। जैसे बॉडी में एक्सरसाइज करते हैं लोग, जिम जाते हैं ना, तो वैसे हमारी बॉडी में जो स्टेमिना बनती है तो वो एक्सरसाइज से होती है। बट वैसे आई को हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं, ऐसे कैसे पावर को कम करें, कैसे चश्मे का पावर को नंबर कम कर दें एक्सरसाइज से, बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आप प्रॉपर एक्सरसाइज करते हैं तो आपका पावर पक्का हंड्रेड परसेंट है कि आपका पावर कम हो सकता है। तो हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा प्लीज़ आप लाइक करिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे क्या होगा कि हमारा जब वीडियो आएगा तो आपको नोटिफिकेशन आएगा, जिससे हमारा वीडियो पहले देख सकते हैं। तो मेरे वीडियो को लाइक करिए।